नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPTET की जारी हुई एक नोटिस की। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे UPTET के एक बड़े खेल की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार के ऑथेंटिक अपडेट्स मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले तो बात कर लेते हैं जो नोटिस जारी हुई है, आज परीक्षा सकुशल संपन्न हो गई है, उसको लेकर के नोटिस है कि कितने छात्र उपस्थित हुए हैं, कितने अनुपस्थित हुए हैं। ये पीएनपी के द्वारा जारी हुई एक नोटिस है जिसमें ये बताया गया कि कितने परीक्षा केंद्र बनाए गए थे और किस तरीके से परीक्षा हुई। यहाँ पर प्राथमिक स्तर की जो परीक्षा हुई है उसके बारे में लिखा है कि बारह लाख इक्यानवे हज़ार छः सौ सत्ताईस अभ्यर्थियों के सापेक्ष परीक्षा में दस लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ दो अभ्यर्थी भाग लिया, उन्होंने प्रतिभाग किया, यानी कि लगभग तिरासी दशमलव यानी कि तिरासी प्रतिशत विद्यार्थी और पचासी प्रतिशत विद्यार्थी, यानी सेकेंड मीटिंग जो परीक्षा थी उसमें पचासी प्रतिशत और जो मॉर्निंग वाली परीक्षा थी उसमें तिरासी प्रतिशत विद्यार्थियों ने भाग लिया। मौसम बहुत खराब था, बहुत सारे जिलों में तो बारिश भी हो रही थी और हालांकि दोपहर तक मौसम खुल गया था, लेकिन फिर भी विद्यार्थी नई शिक्षक भर्ती के इंतजार में चूंकि सुगबुगाहट है, सरकार ने घोषणा भी की थी कि हम सत्रह हज़ार पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती करेंगे, इसीलिए शायद विद्यार्थियों की संख्या ज़्यादा थी। हालांकि कोरोना का डर भी था, लेकिन फिर भी विद्यार्थी पहुंचे। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि कुल इक्कीस लाख पैंसठ हज़ार छात्रों के सापेक्ष अठारह लाख बाईस हज़ार विद्यार्थियों ने इस परीक्षा में भाग लिया। वहीं पर लिखा हुआ है कि 2021 परीक्षा के बारे में प्रश्न पत्र लीक होने के बारे में भी लगातार जो है सोशल मीडिया पर पोस्ट वायरल होती रही, जिसको संज्ञान में लिया गया है। वायरल पोस्ट पर मुद्रित प्रश्नों का मिलान किया गया है। मूल प्रश्न पुस्तिका के प्रश्नों से कराए जाने पर वायरल पोस्ट पूर्ण रूप से गलत व भ्रामक पाया गया है। जो पोस्ट वायरल हो रही थी इसके बारे में मैंने भी बताया था आप लोगों से कि जो वायरल हुआ जो पेपर वो भ्रामक है, फेक है, पेपर आउट नहीं हुआ है। इस संबंध में पुलिस द्वारा एफआईआर करा करके दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई की जा रही है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी। तो ये तो हो गई नोटिस। अब मैं बात करता हूँ सबसे बड़े खेल की। एक वीडियो मैंने बनाया था दोपहर में और आप लोगों को उसके बारे में बताया। मैंने आप लोगों को 2017 का पेपर दिखाया था, ये जो परीक्षा हुई थी 15 अक्टूबर 2017 को, और मैंने आप लोगों से ये बताया था कि ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो रिपीट हुए हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर आप वर्तमान सरकार की बुराई करते हैं, आलोचना करते हैं, ऐसी बात नहीं है। और अगर वर्तमान सरकार की आलोचना करने का मतलब ये नहीं है कि कोई विपक्ष का सपोर्टर है, कि कि समाजवादी पार्टी का मैं सपोर्टर हूँ। मैं समाजवादी पार्टी की भी आलोचना करता हूँ जो उनकी नीतियाँ खराब हैं, और जो भारतीय जनता पार्टी की जो वर्तमान सरकार है उनके द्वारा जो गलत नीतियाँ हैं उनका भी मैं विरोधी हूँ और खुल करके विरोध करूँगा। आपके कमेंट्स की, आपके सब्सक्रिप्शन की मुझे कोई भी परवाह नहीं है और मुझे जो सही लगेगा मैं वो जानकारी आपको दूंगा और वो जो जानकारी होगी वो छात्र हित में होगी। आप लोगों को हो सकता है ये बात आज समझ में ना आए, बात बाद में समझ में आएगी। जब एडिट जूनियर हाई स्कूल भर्ती के बारे में मैंने आप लोगों से बताया था कि पेपर आउट हुआ है, भ्रष्टाचार हुआ, तो आप लोगों ने नहीं माना और बाद में इतने सारे नंबर आए कि सभी छात्र पहले ही हताश हो गए। इसी तरीके से मैंने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में भी आवाज़ उठाई थी। तब शुरू शुरू में तो विद्यार्थियों को लग रहा था कि सबका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन बाद में जब रिजल्ट आया तो समझ में आ गया कि हाँ मैंने सही कहा था। अब देखिए जो आज वाला पेपर है, जो मैंने आज वीडियो बनाया था, ये जो आप लोग पेपर देख रहे हैं ना, ये 2017 का है। और जो मैंने बताया कि इसमें लगभग नब्बे पंचानवे प्रश्न जो हैं वो 2017 के हैं। तो विद्यार्थियों को कमेंट आए हैं कि सर आपने भी पीसीएस के बहुत सारे इंटरव्यू दिए हैं लोक सेवा आयोग के, तो आपने भी तो देखा होगा कि पीसीएस में भी रिपीट करता है। पीसीएस में रिपीट करना और यूपीटीईटी में रिपीट करना, रिपीट करना एक मुद्दा नहीं है, रिपीट करना कोई समस्या भी नहीं है। सभी प्रश्नों में, सभी भी परीक्षा में रिपीट होते हैं क्वेश्चन। अगर इनको पेपर उठा करके ही देना था तो ये 2011, 12, 13, 14, 15, 16, 17 सभी जितने भी एग्जाम्स हुए हैं सभी के 10-10 क्वेश्चन उठा लेते और मिला करके एक पेपर बढ़िया से बना देते, ताकि ये ये चीज़ें नहीं होती कि कुछ खास छात्रों को लाभ जैसे आज के पेपर में हुआ है। और चर्चाएं तो ये है कि ये कुछ लोगों को हो सकता है कि कुछ लोगों ने पता भी कर लिया हो। जब उत्तर प्रदेश में यूपीटीईटी का पेपर एक दिन पहले आउट हो सकता है, परीक्षा एजेंसी किस तरीके की होती है, तो क्या ये संभव नहीं है कि कुछ लोगों ने पता कर लिया हो कि 2017 का पेपर है। फिलहाल आप लोग देखें कि कौन-कौन से जो प्रश्न हैं वो आज ये 2017 का पेपर देखिए, इसमें कितने सारे जो प्रश्न हैं वो पूछे गए थे। मैं प्रत्येक चैप्टर के ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो जल्दी जल्दी दिखाऊंगा आपको दो मिनट में। ये देखिए लिखा है सुजनन शास्त्र के पिता, ये आज भी पूछा गया था, इसका आंसर जो है गाल्टन है, मैंने बताया भी था। ग्रंथियों वाला जो क्वेश्चन है ये भी आया था, सेम क्वेश्चन आया था, यही सब विकल्प भी इसमें रखे गए थे। इसके बाद में आ, सीखने की अवधि वाला जो क्वेश्चन है, विद्रोह की भावना, ये नहीं आया था। सृजनात्मकता, मौलिक परिणामों, ये वाला क्वेश्चन आज पूछा गया। आठ नंबर का क्वेश्चन आया था, सीखने में प्रयास एवं भूल के सिद्धांत, ये देखिए। और उसके बाद में कि ये क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत, ये भी आज पूछा गया। कोहलर निम्न में से किससे संबंधित है, ये भी आज पूछा गया था, आप लोगों ने देखा होगा। बुद्ध के तरल क्रिस्टलीय प्रतिमान के प्रतिपादक कौन है, ये प्रश्न भी पूछा गया था। और बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं, ये भी पूछा गया था। निम्न में से कौन सा शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है, ये भी आज पूछा गया था, तेईस नंबर। ये जो मेरे पास है ये 2017 का पेपर है, मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कौन कौन से क्वेश्चन आज के पेपर में आए थे। लिखा हुआ है कि कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है, ये भी पूछा गया। बुकलेट सीरीज थ्री सी में दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है कि विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं, ये क्वेश्चन आज आया था कि नहीं आया था, आप लोगों ने खुद पेपर दिया होगा। हर लाख महोदय इसका सही आंसर है और ये भी पूछा गया था। अच्छा ये बताइए, ये मूल प्रवृत्ति वाला क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था?
किसी दूसरी, तो इतना सारा जो क्वेश्चन है वो पूछा गया है। और तो ये क्वेश्चन भी आया था, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं, अगर आप लोगों को याद आ रहा होगा तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। लगभग 25 क्वेश्चन पर्यावरण में पूछे गए हैं। अब जल्दी जल्दी देख लीजिए हिंदी में, हिंदी में सेम पूरा का पूरा पैराग्राफ ये वाला आदिम आर्य घुमक्कड़ ही थे, ये सेम जो है ये रिपीट किया है। उसके बाद में देखिए समस्या ये नहीं है कि रिपीट किया है, जो आप लोगों ने कमेंट किया है ना अक्सर रिपीट करने में पेपर कैंसिल नहीं होता, रिपीट करने में पेपर कैंसिल नहीं होता। चलिए ठीक है, मैं मानता हूँ। तो क्या किसी एक भर्ती का, यानी कि जैसे पीसीएस का ही पेपर सेम सत्तर अस्सी क्वेश्चन अगर लग इकट्ठे रख दिए जाएं किसी एग्जाम में, क्या ऐसा कभी हुआ है? किसी भी एग्जाम में आज तक हुआ है? तो ये इसकी जांच होनी चाहिए। जब उत्तर प्रदेश में पेपर एक दिन पहले आउट हो सकता है तो ऐसा भी हो सकता है कि कुछ लोगों को ये बता दिया गया हो कि आप 2017 देख लो बस, और उन लोगों ने देख लिया हो तो सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। हुआ हो या ना हुआ हो, इस तरीके का पेपर नहीं बनना चाहिए। देखिए हिंदी का ये प्रश्न 2017 का पेपर है, ये जो महात्मा बुद्ध ने बुद्धत्व प्राप्त किया तो उनकी अवस्था कितनी थी, सेम इसमें कुछ भी बदलाव नहीं किया, जबकि इस पैराग्राफ में कुछ और भी प्रश्न बन सकते थे। और देखिए श्रुति धर्म क्या, ये भी उस पैराग्राफ का सेम का सेम उसमें आ गया है। हिंदी में आप लोगों ने देखा होगा मुझसे उठा नहीं गया, मुझसे उठा नहीं गया, ये क्वेश्चन जो है हिंदी का है और इसका भाववाचक ये भी पूछा गया है आज के पेपर में। और इसी तरीके से जिसकी पूर्व से कोई आशा न हो, ये प्रश्न भी आया था। और जो उपत्यका वाला जो क्वेश्चन है 2017 में जो आया था वो आज भी पूछा गया है। अंगा का उच्चारण आज भी पूछा गया। चार गज मलमल, चार की जगह पांच नहीं हो सकता है, छह नहीं हो सकता है, उत्तर तो उसका वही रहता है, लेकिन सेम चार गज मलमल अगर सत्रह में लिखा हुआ है तो चार गज मलमल इन्होंने आज आज भी डाल दिया है। क्या आज चौराहा नहीं पूछा गया है? चौराहा आज भी पूछा गया है। आज वाला जो पेपर था ये 2017 में भी चौराहा पूछा गया है। आंख की किरकिरी होना, ये आज भी हिंदी का पेपर तो हूबहू सेम का सेम उतार दिया है। आप लोगों को पता होगा कि निम्नलिखित में से मौखिक अभिव्यक्ति वाला क्वेश्चन भी आज पूछा गया है, इक्यावन नंबर आंसू भाषण। हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं ये पूछा गया है कि नहीं पूछा गया है। तो और इसके अलावा जो है तद्भव पत्रिका के हिंदी में तो तीस में से सत्ताईस क्वेश्चन, तीस में से छब्बीस सत्ताईस क्वेश्चन हूबहू, उनके विकल्प भी वही हैं। ये आपने भी देखा होगा, तद्भव पत्रिका नहीं कर पाए होंगे ना, लेकिन उन लोगों ने कर लिया होगा। उपत्यका वाला देखिए आज क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था। सात ध्वनि का उच्चारण, ये 2017 का पेपर है जो मेरी स्क्रीन पर है, 2017 का है ये, अब आ, ये आज वाला पेपर नहीं है। सीरियल से देख लीजिए, बिल्कुल तद्भव के बाद जो क्वेश्चन होगा वो भी वही होगा जो आज आया था। देखिए बारह बरस लकूकर जीवे और तेरह लजिए सियार, ये देखिए, ये जगनिक ने परमाल रासो से लिया गया है, डी इसका जो विकल्प सही है। और ये क्वेश्चन आज भी पूछा गया था। ये क्वेश्चन आज आया था कि नहीं आया था, किस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने, तो इतना रिपीट कौन करता है। इसीलिए जब मैंने वीडियो बनाया था आप लोगों का, सर आज आप बहुत चिल्ला रहे हैं, इस तरीके से कह रहे हैं कि पेपर रद्द होने चाहिए, ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। और देखिए, और देखिए सूर सागर किस भाषा की रचना, ये हिंदी में आज आया था कि नहीं आया। दो चार क्वेश्चन, दस क्वेश्चन भी हो तब भी ठीक है, तीस में से है पंद्रह क्वेश्चन हो तब भी ठीक है। ये पच्चीस पच्चीस अट्ठाईस अट्ठाईस क्वेश्चन उठा करके तीस में रख दिए जा रहे हैं, तो ये एक बड़ी बात है। और ये वीरों का हो कैसा बसंत, ये देखिए सुभद्रा कुमारी, ये क्वेश्चन भी आज आया था। चलिए छोड़िए, लगभग सत्ताईस छब्बीस सत्ताईस क्वेश्चन हिंदी में और पच्चीस चौबीस पच्चीस क्वेश्चन पर्यावरण में। अब आ जाइए मैथ में। मैथ में ये क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था, आपने बारह का भाग दिया था कि नहीं दिया था, जिसका शेषफल चार आया था। मैथ भी रिपीट की गई है और मैथ के जो विकल्प हैं वो भी रिपीट हुए हैं इसी तरीके से। पाई अपरिमेय है, परिमेय है, अब क्या है ये भी आज पूछा गया था। गणित का ये क्वेश्चन भी आया था, ए बटे तीन बराबर बी बटे चार बराबर सी बटे चार, तो इसका मान निकालना था, जो कि इसका आंसर दो आता है। गणित में एक सेम क्वेश्चन ये भी आया था, हालांकि गणित में उतना नहीं है जितना हिंदी रिपीट किया है, जितना पर्यावरण रिपीट किया है, उतना मैथ नहीं रिपीट किया है, लेकिन मैथ के भी बहुत सारे जो क्वेश्चन है वो रिपीट हुए हैं, लगभग आधे क्वेश्चन मैथ के भी रिपीट हुए हैं। इसी तरीके का एक क्वेश्चन आज भी आया था जो आप लोग देख रहे हैं, किसी कमरे की चारों दीवारों का कुल क्षेत्रफल 660 है। सेम क्वेश्चन ये आज भी पूछा गया था और आप लोगों ने इसे निकाल लिया होगा। आपको अगर याद आ रहा हो तो ये क्वेश्चन भी आज पूछा गया था, जिसमें ये देखिए हानि आ रहा था तैंतीस सही एक बटे तीन, ये किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का, ये 2017 का पेपर है जो रिपीट हुआ है आज। पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन के सभी फलकों पर रंग लगाया जाता है, इसको भी आप लोगों ने लगाया होगा, ये भी आज आया था। आज ये भी आया था, यदि अवरोही क्रम में रखे गए आंकड़ों के दोनों छोरों से चरम प्रेक्षण हटाए जाते हैं तो केंद्रीय प्रवृत्ति के कौन-कौन से मापक प्रभावित होते हैं, माध्य और बहुलक। तो ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ था। तो लगभग 16-17 क्वेश्चन जो है वो मैथ के रिपीट हुए थे, 27-28 क्वेश्चन जो है हिंदी के रिपीट हुए हैं, 24-25 क्वेश्चन जो है सीडीपी के रिपीट हुए हैं। आज एक क्वेश्चन और आया था। अच्छा, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि सर ये नॉर्मल बात है, तो ये नॉर्मल बात बिल्कुल भी नहीं है, ये इसमें बहुत बड़ी साजिश हो सकती है। अगर इनको रिपीट क्वेश्चन ही डालने थे, इनके पास समय कम था, विशेषज्ञ नहीं थे, तो ये लोग दो हज़ार, मैं तो बार बार बोल रहा हूँ कि कम से कम बीस बीस क्वेश्चन ले लेते, तीस तीस क्वेश्चन ले लेते और कम से कम चार पाँच सालों के प्रश्न पत्र उठा करके पेपर बना सकते थे। उससे किसी को आपत्ति नहीं होती और किसी को फ़ायदा भी नहीं होता। तो चूंकि जिसको फ़ायदा होता उसको पूरा पढ़ना पड़ता और इसलिए केवल एक जो बनाया गया 2017 के पेपर को उठाया गया है और लगभग 100 क्वेश्चन 17 के रखे गए हैं, इसलिए इसमें विशेष लोगों का लाभ हो सकता है, हर तरीके से हो सकता है। तो इसलिए इसकी जांच होना आवश्यक है। हालांकि सरकार नहीं मानेगी अभी तो, चूंकि पहले भी नहीं मानी थी, ओबीसी आरक्षण वाले मामले में भी सरकार नहीं मानी थी, इसके पहले भी बहुत सारे पेपर आउट हुए हैं, सरकार कभी नहीं मानी है। उनहत्तर हज़ार हो, अड़सठ हज़ार हो, एडिटेड जूनियर हो, टीजीटी हो, पीजीटी हो, किसी में नहीं मानती है। तो खैर आप लोग जानिए, ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं आप लोग, ये भी आज पूछा गया था और 2017 में ये क्वेश्चन भी आया था। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कि आज पूछा गया था कि नहीं पूछा गया था। बीसवीं सदी के स्वशिक्षित भारतीय गणितज्ञ, तो ये आप लोग बताइए, ये, ये 2017 के पेपर में तो आया था। तो मुझे लगता है सोलह सत्रह नहीं है, ये बीस बाईस क्वेश्चन गणित के हो गए हैं। और ये देखिए, ए और बी किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं, बी और सी किसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं, सी और ए, इस तरीके का ये क्वेश्चन है। इसका जो सही आंसर है वो तीस दिन आएगा। हालांकि सवाल कठिन नहीं था, पेपर बिल्कुल आसान था, बहुत आसान पेपर आया था, ज़्यादा कठिन नहीं था, लेकिन बात वो नहीं है, गलत गलत, मुझको इसकी परवाह नहीं है, चाहे जितने छात्र विरोध करें, अगर कोई चीज़ गलत हुई है तो मैं उसका खुल करके विरोध करूंगा। और हालांकि विद्यार्थी इसमें विरोध करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर विद्यार्थियों का पेपर बन गया है, पेपर आसान हुआ है, लेकिन ये गलतियां अगर इसी तरीके से आगे के पेपरों में होंगी, चाहे वो सुपर टीईटी हो या अन्य भर्ती हो, तब क्या होगा। और इसके बाद हम लोग एक और क्वेश्चन को देखते हैं। ये देखिए, ये क्वेश्चन 2017 में भी आया था और आज भी पूछा गया है, गणित की बात कर रहा हूँ। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था 118 नंबर, अगर आपको याद आ रहा हो ये वाला, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था 2017 में भी, भी पूछा गया था। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप लोगों ने क्या किया है, एक बटे चार किया कि नहीं किया है। और तो ये देखिए, ये क्वेश्चन भी आज आया था, यदि दो संख्याओं का अंतर तथा गुणनफल क्रमशः पाँच तथा छत्तीस हो तो उनके व्युत्क्रमों का अंतर कितना होगा। तो ये भी आसान था, ये भी पूछा गया था। तो कुल मिलाकर के हद कर दी गई है, इतना रिपीट नहीं होता है भाई, इतना रिपीट नहीं होता है। ये कितना किस किस स्तर का पेपर बनाया है, आपत्ति इस बात पर है, ठीक है। कैंसिल हो या ना कैंसिल हो, इसकी जांच होनी चाहिए। और अगर आप लोगों का पेपर अच्छा हो गया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिस्टम सही है और सब कुछ सही हुआ है। पर्यावरण के देख लीजिए, मिला लीजिए पर्यावरण का, जिन विद्यार्थियों ने मिलाया ना वो मिला भी सकते हैं। 2017 वाला उठा लीजिए कहीं से भी और वो पूरा मिला लीजिए। कोटा पैक्सी वाला मैंने इसका, इसकी तो मैंने answer key भी डाली थी मेरे चैनल पर, ये एंडीज में है। ये देखिए सांगपो, ये क्वेश्चन 2017 का है, मैंने अपने हाथ में लिया है।
और ये क्वेश्चन आज भी आया था और 2017 में भी आया था। और भी देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है। नीचे देखिए आप लोग, ये भी आया था आज, ये 124 नंबर सीरियल से देखते जाइए। अगर हम लोग पर्यावरण की बात करें तो लगभग 27-28 प्रश्न जो है पर्यावरण के 30 में से 30 में 27-28 क्वेश्चन पर्यावरण के पूछे गए हैं। आप लोग खुद खुद काउंट कर लीजिए ना, मैं तो बता रहा हूँ आप लोगों को। ये जैसे अभी तो कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो ना आया हो, लगातार क्रम से पाँच छः क्वेश्चन हो गए हैं, पाँचवा क्वेश्चन आ गया। वायुमंडल के प्रमुख स्तर, ये वाला क्वेश्चन भी आज आया था। उसके बाद में क्रम से ये नहीं, ये नहीं आया था, संयुक्त राष्ट्र वाला तो नहीं आया था। इसके बाद में अगला जो क्वेश्चन है वो देखते हैं हम लोग। सांगपो वाला आया था, कोटापैक्सी तो आया था, सांगपो वाला क्वेश्चन आया था। इसके बाद में सरिस्का वाला तो नहीं आया था, पारिस्थितिकी तंत्र वाला नहीं आया, ये वाला क्वेश्चन आया था। आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक कहाँ पर, ये तो पूछा गया था आज। 130, उसके बाद में 135, 135 नहीं, इधर आइए। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम, ये भी पूछा गया था आज, कंफर्म है। और मौलिक कर्तव्य, ये वाला क्वेश्चन सेम आज आप पूछा गया था, किस देश से लिया गया है, यूएसएसआर। 134 नंबर भी पूछा गया है। ध्रुव तारा, ये उत्तरी छोर वाला क्वेश्चन ये भी आज आया है। फूलों की घाटी वाला भी आया है, प्रोजेक्ट टाइगर वाला भी क्वेश्चन आज पूछा गया है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है, ये भी पूछा गया, एम्स्टर्डम वाला जो क्वेश्चन है। और इसके बाद में एलपीजी के बारे में क्या सत्य नहीं है, ये क्वेश्चन भी, भी पूछा गया है। मीथेन उत्सर्जित करने वाला, तो मीथेन तो उत्सर्जित नहीं होती है। और इसके बाद इसी से मिलता जुलता एक क्वेश्चन फिर पूछा गया है आज, ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड वाला जो क्वेश्चन है, ये इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन पूछा गया है आज। कौन सा जैवमंडल का अजैविक घटक है, ये भी पूछा गया है आज। और तो यही हाल जो है इंग्लिश और संस्कृत का भी है, इन विषयों में भी हूबहू उठा लिया गया और हूबहू रख दिया गया है। इसको भी आप लोग देख सकते हैं। संस्कृत का जिन्होंने किया होगा वो लोग देख सकते हैं। ये सब पूरा का जो पूरा क्वेश्चन है वो उठा दिया गया। चाहे आप लोग संस्कृत का ये पैराग्राफ उठा लीजिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। इसमें पैराग्राफ भी सेम ही पूछा गया जिस तरीके से हिंदी में पूछा गया है, और जो प्रश्न है वो भी इसी तरीके से रखे गए हैं। तो इस तरीके से जब एक साथ में लगभग 90 क्वेश्चन जो है वो रिपीट हो गए हैं, इसलिए मैंने आपत्ति जताई है। रिपीट तो आप 150 भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई आपत्ति ना हो, लेकिन रिपीट अगर हो तो वो कई साल के जो पेपर है वो रिपीट हो। 2011, 12, 13, 14 सबके आप 10-10 उठा लेते तो आपत्ति नहीं होती। मैंने पहले ही बताया, इससे किसी का नुकसान नहीं होता, किसी का फ़ायदा भी नहीं होता, वो ठीक रहता। लेकिन आपने एक ही जो उठाया 2017 का, तो इसमें बड़ी साजिश से इनकार नहीं किया जा सकता है। ये हो गया आज का वीडियो, बहुत बहुत धन्यवाद।